नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 30 अप्रैल को सूर्य ग्रहण, तुलसी को छूकर चुपचाप तीन बार बोल दें ये दो शब्द, जो मांगोगे तुरंत इच्छा पूरी होगी। दोस्तों, इस बार साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल को पड़ने जा रहा है और यह काफ़ी प्रभावशाली सूर्य ग्रहण रहने वाला है। इस दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग भी बन रहे हैं, इसलिए इस दिन अगर आप तुलसी को छूकर तीन बार ये दो शब्द बोल देते हैं तो जो मांगोगे तुरंत इच्छा पूरी होगी। क्योंकि दोस्तों, हिंदू धर्म में तुलसी पूजन का विशेष रूप से महत्व बताया गया है, क्योंकि तुलसी के पौधे में माता लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है। लेकिन अब आप ये कहेंगे कि सूर्य ग्रहण के दरमियान हम तुलसी को कैसे छुएं? तो दोस्तों, ये जो 30 अप्रैल को साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है, यह रात्र में लगेगा और ये आंशिक सूर्य ग्रहण होगा, इसलिए इस ग्रहण का भारत में कोई भी असर नहीं रहेगा। लेकिन आपको तुलसी को दिन में छूना है और तुलसी की पूजा दिन में करनी है, इसलिए आप तुलसी की पूजा दिन में करें और अपनी विशेष मनोकामना की पूर्ति के लिए ये दो शब्द जरूर बोलें। दोस्तों, इस बार ये जो 30 अप्रैल को सूर्य ग्रहण लगेगा, ये रात्रि बारह बजकर पंद्रह मिनट से और सुबह चार बजकर आठ मिनट तक रहेगा, इसलिए आप 30 अप्रैल के दिन में ही आप तुलसी की पूजा जरूर करें। जिस घर में तुलसी की पूजा हर रोज हो जाती है, उस घर में कभी भी दरिद्रता और गरीबी का वास नहीं होता। माता लक्ष्मी जी उस घर में सदैव अपनी कृपा बनाए रखती हैं। और जिस दिन सूर्य ग्रहण लग रहा हो तो सूर्य ग्रहण के समय से पहले आप तुलसी की पूजा जरूर करें और तुलसी के पत्ते को अपने पास रखें। तुलसी की पूजा करने से मोक्ष की भी प्राप्ति होती है और पापों का नाश भी होता है। जिस घर में तुलसी का पौधा होता है वहाँ सभी देवी देवता निवास करते हैं। साथ ही तुलसी उस घर में नकारात्मक ऊर्जाओं को समाप्त कर देती है और घर में केवल और केवल सकारात्मक ऊर्जा का संचार करती हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार रोज तुलसी पूजा करने से धन संपदा, वैभव, सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है और माता लक्ष्मी जी प्रसन्न होती हैं। लेकिन जिस दिन सूर्य ग्रहण पड़ रहा हो, ठीक उसके समय के पहले ही तुलसी की पूजा जरूर कर लें और सूर्य ग्रहण के बाद आप तुलसी की पूजा करें तो काफ़ी लाभकारी माना जाता है। पद्म पुराण के अनुसार जहां तुलसी का पौधा होता है वहां ब्रह्मा, विष्णु, शंकर यानी कि त्रिदेवों का निवास स्थान होता है। तुलसी की पूजा करने से महापाप भी उसी प्रकार से नष्ट हो जाते हैं जैसे सूर्य के उदय होने पर अंधकार नष्ट हो जाता है। आपके घर में ग्रह क्लेश हो रहता हो या फिर घर में हमेशा अशांति और गरीबी बनी रहती है या फिर पैसे आते हैं लेकिन टिकते नहीं हैं या फिर जीवन में किसी न किसी तरह का कोई परेशानी आती रहती है, तो आज हम आपको एक खास मंत्र के बारे में बताएंगे जिसे आपको 30 अप्रैल को सूर्य ग्रहण के दिन इस मंत्र को जरूर तुलसी को छूकर बोलना है।
तुलसी के पूजन के दौरान आप ये बोलें तो मात्र कुछ ही दिनों के अंदर आपके हर परेशानी दूर हो जाएगी। घर में स्थायी रूप से माता लक्ष्मी जी का वास रहेगा। साथ ही घर में खुशहाली और अच्छे वातावरण का माहौल बना रहेगा। घर में कभी भी दुख दरिद्रता का वास नहीं होगा। तो आइए जानते हैं इस खास मंत्र के बारे में। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। दोस्तों, मंत्र जाप के लिए रोज की भांति अपने इष्ट देव की पूजा पाठ जैसे करते हैं, उसी तरह से इस दिन 30 अप्रैल को सूर्यग्रहण के दिन भी करें। तुलसी के पास जाकर सबसे पहले तुलसी जी को प्रणाम करें और उसके बाद तुलसी को शुद्ध जल से अर्पित करें। आप चाहे तो गंगा जल भी अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद उन्हें सिंदूर का यानी टीका लगाएं, हल्दी चढ़ाएं और तुलसी का श्रृंगार करें। जैसा कि आप जानते हैं तुलसी का श्रृंगार ये बहुत ही पसंद होता है। तुलसी के नीचे घी का एक प्रज्वलित दीपक जलाएं और धूप अगरबत्ती यानी सुगंधित धूप अगरबत्ती जरूर जलाएं। तुलसी के साथ परिक्रमा अवश्य करें। इसके बाद तुलसी के सामने बैठकर कम से कम ग्यारह बार तुलसी की माला से एक खास मंत्र का जाप करें। मंत्र कुछ इस प्रकार से है: महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्य वर्धनी आदि व्याधि हरा नित्यम तुलसी तुम नमस्तुते। एक बार फिर से सुनिए, महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्य वर्धनी आदि व्याधि हरा नित्यम तुलसी तुम नमस्तुते। इस मंत्र का जाप आप अवश्य करें। मंत्र जाप के बाद यानी कि अपनी सभी मनोकामना तुलसी को छूकर बोल दें। यानी कि 30 अप्रैल को सूर्यग्रहण के दिन आपको ये मंत्र तुलसी को छूकर ही बोलना है और अपनी मनोकामना सीधे आप भगवान से बोल दें। भगवान तक आपकी मनोकामना सीधे पहुंचेगी। जैसे कि आप जानते हैं कि तुलसी भगवान विष्णु जी को बहुत प्रिय है, माता लक्ष्मी जी को भी बहुत प्रिय है। इसके अलावा भगवान विष्णु की आराधना ब्रह्मा भी करते हैं, साथ ही शिव जी करते हैं। यानी घूम फिर कर बात कहें तो त्रिदेवों की कृपा आप पर बनी रहेगी। इस मंत्र के प्रभाव से खुद भगवान को भी आपकी इच्छा अवश्य पूरी करनी पड़ेगी और इसके लिए वो विवश भी हो जाएंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को भी शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में लिखें जय माता लक्ष्मी।